जय भोलेनाथ। आज मैं आपको वाचा सिद्धि साधना दे रहा हूँ। संसार में रहने वाले सभी व्यक्तियों को कभी न कभी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। सभी लोग चाहते हैं कि पति पत्नी के बीच, पिता पुत्र के बीच, सास बहू के बीच, मित्र मित्र के बीच या कोई भी दो व्यक्तियों के बीच में जो भी संबंध रहता है वह शांतिपूर्वक बना रहे, आपस में प्रेम रहे और जीवन में जो भी समस्या आए उसे आप आसानी से निपटा लें। समस्या का समाधान अपने ही धर्म में मंत्र स्वरूप शक्ति के रूप में दिया गया है। ये साधना की सिद्धि मिल जाने के बाद साधक जो सोचता है वही होता है, यानी कि वाचा सिद्धि हो जाती है। वाचा सिद्धि यानी कि आपने सोच लिया कि मेरे घर में अब किसी भी प्रकार का तनाव नहीं रहेगा या कोई भी प्रकार की बीमारी अब नहीं आएगी, तो जो भी प्रश्न या परेशानी होगी वह समाप्त होने की कगार पर होगी और धीमे-धीमे समस्याएं खत्म होती जाएगी। मात्र सोचने से या मनन और चिंतन करने से आपकी समस्या समाप्त होती है। अगर ऐसा होता ही है तो ये साधना जरूर करनी चाहिए। साधक मित्रों, आपको ये साधना अपने गुरु की आज्ञा लेकर उसका आशीर्वाद लेने के बाद करनी है। अगर आप किसी का बुरा सोचोगे तो भी बुरा हो जाएगा, इसलिए अच्छा बुरा जो भी फल मिले उसका मैं जिम्मेवार नहीं हूँ। आप भलाई के लिए सिद्ध करना चाहते हो तो गुरु की आज्ञा से ये साधना जरूर करें, वरना खुद का ही बुरा होगा। यह एक मंत्र यंत्र साधना है, उसमें गुरु की कृपा का महत्व ज़्यादा है। इस साधना को आप कभी भी कोई भी शुभ दिन शुभ मुहूर्त में प्रांतः ब्रह्मवेला में ही करें। स्क्रीन पर दी गई यंत्र को आप भोजपत्र पर अष्टगंध और केसर की साई से अनार की कलम लेकर बनाइए। ये यंत्र भी आपको प्रातः समय में ब्रह्मवेला में पहले से ही बना के रख लेना है। अब आप साधना के दिन अपने पूजा मंदिर के सामने बैठ जाए। सामने एक सफ़ेद वस्त्र पर श्री गणेश, कुल देवी देवता, स्थान देवी देवता और अपने इष्ट देवी देवता का स्थापन करें। गौ घी का दीपक जलाए और गूगल की बत्ती जला लें और स्थापित किए हुए अपने इष्ट देवी देवता को प्राण प्रतिष्ठित करें। पहले से बनाया हुआ यंत्र को भी आप पूजा स्थान के अंदर स्थापित करें और यंत्र में माँ सरस्वती देवी को स्थापित करके प्राण प्रतिष्ठित करें। सभी देवी देवता की चोपचार पूजा करें और भोग में सफ़ेद मिठाई रखें। प्राण प्रतिष्ठा मंत्र जो साधक को पता नहीं वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे। जो लिखेगा उसको व्हाट्सएप के माध्यम से प्राण प्रतिष्ठा मंत्र भेज दिया जाएगा। अब आपको संकल्प करना है कि ये साधना आप क्यों कर रहे हो। हाथ में जल लेकर साधक संकल्प करें कि मैं दूसरों की भलाई के लिए और हमारी खुद की भलाई के लिए ये साधना कर रहा हूँ। दूसरों की बुराई मैं कभी नहीं चाहूँगा। इतना बोलकर पानी को साइड में रख देना है। यंत्र और मंत्र दोनों मैंने स्क्रीन पर दिया हुआ है, उसको आप पहले नोट कर लें। साधना की शुरुआत में आपको गणेश जी का मंत्र की एक माला करनी है। ओम एकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। एक माला गुरु मंत्र की करनी है। जो गुरु ने मंत्र दिया है वही, अगर किसी का गुरु नहीं है तो महादेव को अपना गुरु समझकर महादेव मंत्र की एक माला आपको जप करनी है। मंत्र इस प्रकार है, गम गंगाधराय नमः। अब आपको पूर्ण श्रद्धा और भक्ति के साथ मूल मंत्र की ग्यारह माला जप करनी है। मूल मंत्र इस प्रकार है, ओम गम गणेशाय देवी वाग्देवी मम वाचा सिद्धि कुरु कुरु स्वाहा। प्रसाद में आपको पंचामृत और सफ़ेद मिठाई रखनी है। अब आपको यज्ञ करना है। यज्ञ वेदी में जीव जंतु रहित समिध और यज्ञ सामग्री के साथ जव, तिल और गूगल को प्रयोग में लाना है। मूल मंत्र की 108 आहुति और गणेश जी और गुरु मंत्र की 11-11 आहुति आपको देनी है। बाद में पूजा स्थान में स्थापित वाचा सिद्धि यंत्र को यज्ञ की धुनी पर से नौ बार दाएं से बायां घुमाए और उसी समय मूल मंत्र का जाप बोलते रहे।
अब आप इस यंत्र को तांबे के ताबीज में बंद कर लें और कभी भी शुभ मुहूर्त के अंदर गले में काले धागे में धारण कर सकते हो। अब आपको अपनी जिह्वा पर हल्दी से ऐम बीज मंत्र लिख देना है। बाद में आपका ये अनुष्ठान पूर्ण होता है। लेकिन हर रोज सुबह में आपको 21 बार मूल मंत्र का जाप करना है। माँ सरस्वती की कृपा जरूर होगी और ये प्रयोग अनुभूत और सिद्ध है। समय से पहले आपको कई बातों का पता लगने लगता है और तब आपका विश्वास दृढ़ होता जाएगा। पर किसी का भी बुरा चाहा तो आपका बुरा जरूर होगा, ये बात पहले आपको समझ लेनी चाहिए। ये साधना कोई भी स्त्री पुरुष साधक कर सकता है। आसान और सरल है, लेकिन प्रातः तीन बजे ये साधना शुरू कर देनी चाहिए। मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप मुझे सब्सक्राइब करें और बेल की घंटी बजा दें, जिससे मेरे नए वीडियो आपको तुरंत मिल जाए। जय भोलेनाथ।